हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं MS SQL Server में Table Data Delete कैसे करें। सो दोस्तों, टेबल के डेटा को डिलीट कैसे कर सकते हैं। जैसे मान लो मैंने राम का डेटा डाला था, पीछे की वीडियो में हमने जैसे कि देखा था कि हमने राम का डेटा डाला था तो हमसे तीन बार डेटा डल गया था। मैं चाहता हूं कि राम का डेटा ही डिलीट हो जाए, है ना, या मैं चाहता हूं कि पूरी की पूरी टेबल ही डिलीट हो जाए। तो डिलीट स्टेटमेंट टेबल को डिलीट करने के लिए या उसके डेटा को डिलीट करने के लिए यूज किया जाता है। सो दोस्तों, हम क्वेरी लिखते हैं, क्वेरी लिखेंगे, क्या लिखेंगे क्वेरी, ठीक है। लर्निंग एजू पॉइंट के अंदर हमारी एक टेबल है, जैसे मैं खोल लेता हूँ टेबल को आपको, एम्प्लॉय सेमीकोलन, ठीक है, F5, ठीक है। तो ये मेरा डेटा आ गया है, ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ठीक है, ये मेरा डेटा आ गया। अब मैं चाहता हूं कि ये राम का जो डेटा है भैया, इसको डिलीट करना है मेरे को, मैं चाहता हूं कि ये डेटा डिलीट हो जाए, ठीक है भाई, कर दो, तुम्हारी इच्छा। तो उसके लिए एक कमांड है दोस्तों, क्या कमांड है, तो इसको हम नीचे लिख लेते हैं, इसको थोड़ा नीचे कर देते हैं। देखिए कमांड क्या होगी, ये हमारा एक्स्ट्रा है, सेलेक्ट फ्रॉम, ये तो बाद में हम, तो यहाँ से लिखूंगा मैं डिलीट, DELETE, delete, ठीक है, फ्रॉम एम्प्लॉय सीट, ठीक है, ये हो गया दोस्तों। यदि मैं ये कमांड लिख के यदि डेटा को डिलीट कर देता हूं तो दोस्तों ये पूरी की पूरी टेबल ही डिलीट हो जाएगी। पर दोस्तों इसके साथ मुझे क्या करना है, वेयर लगा देना है, W H E R E where, या आप यहां से भी कर लिया करो दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। ये लो, मैं यहां से स्पेस देके WHERE, मैं तो नीचे एक अलग इसलिए ले जाता हूं कि चीज प्रॉपर दिखे, ठीक है। वेयर, जैसे मैं चाहता हूं कि नेम वन बराबर, सॉरी सिंगल कोट, ठीक है, ये लो सिंगल कोट और सेमीकोलन से बंद। मैं चाहता हूं कि राम का डेटा डिलीट हो जाए, तो ये क्या करेगा दोस्तों, अब ये राम का डेटा डिलीट कर देगा। मैं इस कमांड को बताऊं, है ना, पहले हम एग्जीक्यूट करते, कहीं इसमें गलती तो नहीं है, देखते हैं, एग्जीक्यूट करें इसे, एग्जीक्यूट करते हैं तो ये यहाँ पे देखोगे कि जो डेटा बचा ना वो राम का इसने डिलीट कर दिया। यहाँ पे ओनली श्याम, गीता, सीता का ही डेटा बचा है।
बाकी किसी का डेटा नहीं बचा। तो ये कमांड क्या थी, मैंने क्या लिखा, डिलीट, ये हमारी एक सिंटेक्स हो गया। फ्रॉम कहाँ से डेटा लेना भैया, कहाँ से डेटा लेना है, तो इसने बोला कि एम्प्लॉय सीट, जो आपकी टेबल है एम्प्लॉय सीट, यहाँ से जो मैंने एक टेबल बनाई हुई थी, आपको पता है, ये जो मैंने ये एम्प्लॉय सीट टेबल बनाई थी, इस सीट का जो डेटा है उसके अंदर मैंने कंडीशन लगाई। भैया मैं यहाँ तक लगा के सेमीकोलन लगा देता ना तो ये पूरी टेबल को डिलीट कर देता मेरे दोस्त, है ना। और वेयर लगा दिया मैंने, मैं, मैंने कहा वेयर जहाँ पे नेम वन बराबर इस नेम में जो राम था उसके सारे डेटा डिलीट हो जाए। तो इसने क्या किया, उसका सारा डेटा डिलीट कर दिया। ठीक है, ये हो गया डेटा डिलीट करना। अब हम जैसे जैसे दोस्तों आगे कंडीशन पे जाएंगे, अब ये तो मैंने पूरी लाइन डिलीट की, मैं कहता कि नहीं भैया श्याम की सैलरी सोलह हज़ार है ना, उसको डिलीट कर दे भाई या उसको अपडेट कर दे, तो वो एंड की कंडीशन लगेगी। यहाँ पे हम सिंगल कंडीशन पे चल रहे हैं वेयर। अब मैं चाहता हूँ कि इसके साथ मेरे को एक कंडीशन और लगानी है कि एंड जहाँ श्याम का जैन मंथ का आ रहा है, मैं कहता हूँ कि फरवरी मंथ का डेटा है वो ही डिलीट करना है, राम राम का नहीं करना भैया, पूरा जनवरी फे मार्च अप्रैल पूरा नहीं करना, मैं कहता हूँ कि उसका फरवरी फरवरी का करना है, तो वो एंड के साथ कंडीशन होगी जो हम आगे की वीडियो में सीखेंगे। सो दोस्तों अभी ऐसे ही जुड़े रहे नई नई चीज़ों को सीखने के लिए, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी दबा दे और कमेंट करना ना भूले दोस्तों। Thank you.